कैसे हैं आप सभी लोग? MPPSC 2020 को ध्यान में रखकर हम लोगों ने भारत के भूगोल को स्टार्ट किया था और हमारा टॉपिक था भारतीय मानसून। पहले लेक्चर में सिर्फ हमने एक विभिन्न आयामों के आधार पर एक भूमिका बनाई और उस भूमिका के मद्देनज़र रखते हुए हमारे ये लेक्चर आगे बढ़ रहे हैं। आज की क्लास के अंतर्गत भारत के मानसून का परिचय, कुछ कॉन्सेप्ट्स और कुछ विशेष शब्दावलियों पर हम चर्चा करने वाले हैं। आप लोग नोट्स भी साथ-साथ बनाते जाइएगा, जो मुझे सुन रहे हो अच्छे से तो फिर नोट्स थोड़ा सा अपने सिनॉप्सिस के रूप में आप कन्वर्ट करते जाएं। देखिए, अगर मानसून से संबंधित कुछ परिचय आता है तो आप इसको कैसे लिखोगे, तो छोटा सा इसमें परिचय लिखना है कि मानसून शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है। ऐसा प्रश्न अगर पूछे तो वास्तव में पहली प्राथमिकता देना अरबी भाषा को और दूसरी प्राथमिकता देना मलयालम को। मलयालम में एक शब्द है मानसून, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है पवनों का मौसमी व्युत्क्रमण। इसके आधार पर भारतीय मानसून की व्याख्या की गई है मलयालम भाषा में, जबकि अरबी भाषा का एक शब्द है मौसम, और इस मौसम का शाब्दिक अर्थ होता है पवनों की दशा। इसके आधार पर मानसून की व्याख्या की गई है। विश्व के संदर्भ में अरबी यात्री हिप्पोटस ने मानसून की व्याख्या की है, जबकि भारतीय मानसून की व्याख्या करने का श्रेय अरबी यात्री अल मसूदी को जाता है, जो गुर्जर प्रतिहार वंश के राजा महिपाल के समय भारत में आया था। इतना भी अगर आप दो लाइन में लिख देते हो भारतीय मानसून के परिचय में तो आपका काम हो जाएगा। हमारा आज का इतना टॉपिक पढ़ने का है जिसमें हम लोगों ने परिचय के बारे में आपसे डिस्कस कर लिया है। अब हम अगला पॉइंट है हमारा ऊर्जा, ऊष्मा और तापमान। ये बेसिक चीज़ें मैं आपको करा रहा हूँ, कल भी बेसिक क्लास ही होगी। परसों से मानसून की उत्पत्ति संबंधित सिद्धांतों को हम पढ़ना शुरू करेंगे, क्योंकि जब तक बेस नहीं होगा तब तक आप मानसून को समझ नहीं पाएंगे। तो आप <clears throat> base के हिसाब से इस क्लास को करने का प्रयास करें। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग। चलिए, अब है कि ऊष्मा, ऊर्जा और तापमान क्या है। देखिए, मानसून हो चाहे जलवायु विज्ञान हो, ये शब्दावलियाँ आपका पीछा छोड़ने वाले नहीं हैं। इनको दो प्रकार से समझ सकते हो, एक साइंस की डेफिनेशन से और एक साधारण ज्योग्राफी की डेफिनेशन से। स्वाभाविक एक क्लास ज्योग्राफी की होगी तो मैं ज्योग्राफी के हिसाब से इसको आपको समझा रहा हूँ। अगर मैं कोई डेफिनेशन दूँ इनकी और फिर आप उनकी साइंस से तुलना करोगे तो कंपेयर में बहुत कमज़ोर मेरी डेफिनेशन होगी। क्योंकि ये साइंस की क्लास नहीं है तो माइक्रो स्तर पर जाकर कोई साइंस का बच्चा यहाँ ज्ञान दिखाने की कोशिश ना करे। अपना ज्ञान आप अपने पास रखो, हमसे हमारा ही नहीं संभल रहा है।
अब देखिए कैसे समझना है। जब मैं बोलूँगा ऊष्मा तो तुम मोटा मोटा एग्जाम हॉल में क्या लेके जाओगे? ऊष्मा ऊर्जा को स्थानांतरित करने का एक माध्यम है, इतना दिमाग में रखो। तो सर ऊर्जा क्या है? तो ऊर्जा है जो कणों में कंपन का कारण है। तो किसी भी पदार्थ के मॉलिक्यूल्स की, यानी ये जो मार्कर है ये भी मॉलिक्यूल्स से बना हुआ है, तो कल को अगर ये मार्कर तुमको गर्म लगे तो इसका मतलब ये है कि इस मार्कर के मॉलिक्यूल में कंपन हो रहा है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि जो ऊर्जा है वो किसी भी पदार्थ के मॉलिक्यूल में कंपन का कारण है। अब तापमान क्या है? तो बोलोगे जो कणों में कंपन हो रहा है उसी के औसत कंपन को हम तापमान से प्रदर्शित करते हैं। यानी इस पदार्थ के मॉलिक्यूल में जितना तेज कंपन होगा उतना ज़्यादा तापमान शो होगा, जितना कम कंपन होगा उतना कम तापमान शो होगा। मैं एक आधारभूत उदाहरण से आपको ये समझाना चाहता हूँ, बहुत बेसिक उदाहरण है। पुलिस विभाग का उदाहरण ले लीजिए कि ये एक थाना है, थाना का मतलब पुलिस स्टेशन। यहाँ पर छोटे मोटे कांस्टेबल हैं दस पंद्रह। इन कांस्टेबल को मैंने कहा कण और इस थाने को मैंने कहा पदार्थ। समझ में आ रहा है? फिर मैंने एक यहाँ पे गाड़ी बना दी। अब इस गाड़ी को मैंने कहा है ऊष्मा और इसके अंदर बैठा हुआ है डीएसपी, आप ही लोग बैठे हैं भाई, इसको मैंने कहा ऊर्जा। अब मुझे बताओ डेफिनेशन पढ़ के मेरी, ऊष्मा क्या है? ऊर्जा को ले जाने का माध्यम। तो ऊर्जा क्या है? कणों में जो कंपन होगा उसका कारण। तो तापमान क्या है? कणों में कितनी तेज कंपन हो रहा है उसका प्रदर्शन। तो जब ये गाड़ी यानी ऊष्मा जाती है थाने की तरफ यानी पदार्थ की तरफ, तो अपने साथ ले जा रही है ऊर्जा। ऊर्जा गई यानी डीएसपी गया, तो ये कांस्टेबल यानी कण डीएसपी को देख के इधर उधर भागने लगे, तो मतलब कणों में हुआ कंपन। कितनी तेज़ी से भाग रहे हैं यही है ये इसका तापमान। तो किसी पदार्थ में मॉलिक्यूल कितनी तेज़ी से कंपन कर रहे हैं वही उस पदार्थ का तापमान होता है। तो <clears throat> जैसे मैं अगर आपसे बोलूं कि गर्मियों के दिनों में ज़मीन ज़्यादा गर्म हो जाती है, ऐसा क्यों? तब बोलोगे तो हो सकता है सूर्य से जो आने वाली ऊर्जा है उसकी मात्रा बहुत ज़्यादा होगी, मात्रा ज़्यादा होगी तो पृथ्वी की सतह पर टकराएगी, तो पृथ्वी की सतह के मॉलिक्यूल में उतना तेज़ कंपन होगा और जितना ज़्यादा तेज़ कंपन होगा उतना तेज़ तापमान होगा। जब हम गैस पे कोई पानी को रखते हैं तो गैस कम कर दो पानी कम गर्म होता है या देर में गर्म होता है, तेज़ कर दो जल्दी गर्म हो जाता है, क्योंकि ऊर्जा ज़्यादा जाती है तो कणों में कंपन ज़्यादा तेज़ होता है, कणों में कंपन ज़्यादा तेज़ होगा तो तापमान भी ज़्यादा हो जाएगा। <clears throat> एक और इसमें कॉन्सेप्ट याद रखना, heat is work वर्क इज हीट, मतलब कार्य ही उस ऊष्मा है और ऊष्मा ही कार्य है। जैसे अगर मैं तुमसे कहूँ कि ये हाथ की मुट्ठी को ऐसे दबाइए, तो जब आप ऐसे दबाओगे तो आपने कार्य किया, वो कार्य ही ऊष्मा है। ऊष्मा ऊर्जा लाएगी, ऊर्जा कंपन करेगी, कंपन से तापमान होगा। तो जब आप मुट्ठी दबाते हो तो थोड़ी देर के बाद आपकी ये हथेलियाँ गर्म होने लगती हैं। गर्म का मतलब तापमान। तापमान क्यों हुआ? क्योंकि कंपन हुआ। कंपन क्यों हुआ? क्योंकि उसमें ऊर्जा गई होगी। ऊर्जा क्यों गया? क्योंकि उसमें ऊष्मा होगी। ऊष्मा कैसे है? क्योंकि आपने कार्य किया। कार्य ही ऊष्मा है और ऊष्मा ही कार्य है। आप दिमाग से समझ पा रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ आपसे? अब ऐसे ही जब मान लो कहीं आप लोग ग्राउंड में मैच खेलने जाते होगे, तो जब ग्राउंड में मैच खेलने जाओगे तो कुछ इस प्रकार की कंडीशंस भी हो सकती हैं, कुछ इस प्रकार की कंडीशंस भी हो सकती हैं, समझना आप। ये बड़ा सा पेड़ लगा हुआ है, यहाँ पे कुछ नहीं है, सूरज की रोशनी, ये इंसोलेशन आया वो कहाँ पड़ा? पेड़ के ऊपर। और कहाँ पड़ रहा है? <clears throat> मैदान के ऊपर। तो मैदान यहाँ पे ये गर्म हो जाएगा क्योंकि यहाँ कंपन हो रहा होगा कणों में, तो कंपन तो पेड़ में भी हो रहा है, पेड़ के नीचे ठंडक क्यों रहती है? तो बोलोगे जो ऊर्जा आई थी पेड़ के पास, तो इसने पेड़ के पत्तों में कंपन ना कर पाई, क्योंकि पेड़ के पत्तों ने इस ऊर्जा को दूसरे प्रकार की ऊर्जा में कन्वर्ट कर दिया, जिसे हम बोलते हैं रासायनिक ऊर्जा। तो वो गतिज ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में कन्वर्ट कर दिया, परिणाम स्वरूप पेड़ के नीचे छाया है और हमें ठंडक महसूस हो रही है। तो मैं ये मानता हूँ कि आपको ये ऊर्जा ऊष्मा वाला कॉन्सेप्ट थोड़ा बहुत समझ में आया होगा। स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। अब अगला है कि सर सूर्य तप क्या है और इसका यूज हम कैसे मानसून में करेंगे। तो पहले सूर्य तप समझ लो आप। जो हमारा ये सन होता है, यह सन हमारे पृथ्वी को प्रत्यक्ष ऊर्जा के स्रोत के रूप में अवस्थित है और इसको हम मानते भी हैं कि यही प्रत्यक्ष ऊर्जा का स्रोत है बाह्य जड़त्व बल के लिए। इस सन के कोर में हाइड्रोजन प्लस हाइड्रोजन मिलकर हीलियम का निर्माण करते हैं। चूँकि यहाँ पर संलयन की क्रिया हमें स्पष्ट रूप से प्राप्त हो रही है, इसलिए हम कह सकते हैं कि सूर्य के अंदर जो ऊर्जा की प्राप्ति है वो संलयन के द्वारा होती है। हमने यहाँ पर दो डेल्टाओं का इनपुट दिया, delta H plus delta H, तो आउटपुट भी दो डेल्टा को निकलना चाहिए। तो एक डेल्टा में तो डेल्टा हीलियम बनता है, पर दूसरे डेल्टा में एनर्जी यानी ऊर्जा निकलती है। और ऊर्जा क्या है, जस्ट हम लोग अभी पढ़कर गए हैं। तो जो सूर्य से आने वाला है <clears throat> ऊर्जा, वो पृथ्वी से टकराएगा तो तापमान तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। यह ऊर्जा तरंग के रूप में आती है। इस तरंग को हम कहते हैं शॉर्ट वेव रेडिएशन, लघु विकिरण तरंग या लघु तरंग विकिरण। तो इसमें शॉर्ट वेव रेडिएशन की विशेषता ये होती है कि इसकी भेदन क्षमता बहुत ज़्यादा होती है, प्लस इसमें ऊर्जा की मात्रा भी बहुत ज़्यादा होगी। तो जितना ज़्यादा ऊर्जा होगा उतना ज़्यादा कंपन होगा, और जितना ज़्यादा कंपन होगा उतना ज़्यादा तापमान होगा। इस चीज़ के लिए हमें विशेष ध्यान रखना होगा।
जब ये शॉर्ट वेव रेडिएशन हमारे वायुमंडल से टकराती है, उसी को हम लोग इंसोलेशन कहते हैं, इनकमिंग सोलर रेडिएशन, हिंदी में इसे सूर्यतप कहा जाता है। यह पृथ्वी के बाहरी आवरण पर जो औसत प्राप्त होता है वो 0.30 कैलोरी प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर प्रति मिनट के हिसाब से हमारे पृथ्वी के ऊपरी वायुमंडल के किसी एक इकाई स्थान पर प्राप्त हो रहा होता है, जिसे हम सूर्यतप कहते हैं। इसको हम विश्व भूगोल में बहुत डिटेल से समझेंगे, अभी मानसून के हिसाब से इतना पर्याप्त है हमारे लिए। अब कॉन्सेप्ट को समझने का प्रयास करें कि जो सन से आ रही है ऊर्जा, यह ऊर्जा वास्तव में किस रूप में प्राप्त हो रही है हमको? शॉर्ट वेव रेडिएशन के रूप में। पर शॉर्ट वेव रेडिएशन की विशेषता क्या है कि इसकी भेदन क्षमता बहुत ज़्यादा होती है। तो क्या यह हमारे वायुमंडल को भेद कर सीधे पृथ्वी पर पहुंच जाएगी? नहीं, वास्तव में ऐसा नहीं होता है। शॉर्ट वेव रेडिएशन जब हमारे वायुमंडल से टकराती है तो यहाँ दो प्रोसेस होते हैं। कितने प्रोसेस होंगे? दो प्रोसेस होंगे। पहला, शॉर्ट वेव रेडिएशन का कुछ हिस्सा, कुछ हिस्सा हमारे वायुमंडल के द्वारा सीधे अवशोषित कर लिया जाता है। यानी कि ये हुआ बात समझना आप कि कितना भी भेदन क्षमता ज़्यादा है शॉर्ट वेव रेडिएशन का, लेकिन इसका कुछ हिस्सा वायुमंडल के द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है। इससे ये स्पष्ट होता है कि वायुमंडल जो हमारा पृथ्वी का है उसका थोड़ा सा परसेंटेज शॉर्ट वेव रेडिएशन से भी गर्म होता है, क्योंकि ये तो है ऊर्जा, और ऊर्जा जहाँ रुकेगी वहाँ हो जाएगा कंपन, और जहाँ होगा कंपन वहाँ हो जाएगा तापमान। इसीलिए वायुमंडल अगर आपसे पूछा जाता है क्या शॉर्ट वेव रेडिएशन से गर्म होता है, तो बोलोगे हाँ थोड़ा बहुत होता है। और दूसरा प्रोसेस होता है कि ये जो शॉर्ट वेव रेडिएशन है ये हमारे वायुमंडल से टकराकर उसी अवस्था में वापस लौट जाता है, यानी आया भी शॉर्ट वेव रेडिएशन के रूप में है और जाएगा भी शॉर्ट वेव रेडिएशन के रूप में। तो जब ये शॉर्ट वेव रेडिएशन के रूप में जा रहा है तो इससे ये स्पष्ट होता है कि इसने वायुमंडल से टकराने के बाद किसी भी प्रकार के कंपन में भागीदारी नहीं की है, अर्थात इस शॉर्ट वेव रेडिएशन का पृथ्वी के तापमान से कोई संबंध नहीं है। बिना गर्म किए हुए, बिना प्रभाव छोड़े ये वापस चला गया। आने वाले शॉर्ट वेव रेडिएशन और परावर्तन होने वाले शॉर्ट वेव रेडिएशन के अनुपात को ही एल्बिडो कहा जाता है। तो एल्बिडो का मतलब ये हुआ ऐसा शॉर्ट वेव रेडिएशन जो पृथ्वी के तापमान में किसी भी प्रकार के परिवर्तन से संबंधित ना हो। एल्बिडो अगर ज़्यादा होता है तो इसका मतलब है परावर्तन ज़्यादा होगा। दिख रहा है साफ हमको। अगर परावर्तन ज़्यादा होगा तो अवशोषण कम होगा।
अवशोषण कम कैसे होगा कि मान लो यहाँ पर सूर्य के द्वारा 100 यूनिट पृथ्वी के लिए भेजा गया शॉर्ट वेव रेडिएशन, उसमें से 35 यूनिट बिना किसी प्रभाव के वापस लौट गया, तो पृथ्वी को प्राप्त हुआ पैंसठ यूनिट। अब तुम सोचो जो परावर्तन हुआ अगर उसको मैं 35 से बढ़ाकर 50 कर दूं तो पृथ्वी पर भी 50 ही पहुंचेगा, स्पष्ट दिख रहा है। माने परावर्तन यदि बढ़ता है तो अवशोषण कम हो जाएगा। परावर्तन कब बढ़ेगा? जब एल्बिडो बढ़ेगा। तो एल्बिडो से परावर्तन का सीधा संबंध है, जबकि एल्बिडो का अवशोषण से उल्टा संबंध है। अब अवशोषण किसका हो रहा है? ऊर्जा का। तो यदि अवशोषण कम होगा तो ऊर्जा कम होगी, और ऊर्जा कम होगी तो कंपन कम होगा, और कंपन कम होगा तो तापमान कम होगा। तो इसका मतलब ये सीखे कि यदि एल्बिडो ज़्यादा है तो तापमान कम हो जाएगा। अब एल्बिडो कहाँ ज़्यादा होगा कहाँ कम होगा, इसके लिए भी एक कॉन्सेप्ट है। एल्बिडो कलर से भी संबंधित होता है। बोलता है यदि कलर गहरा है तो एल्बिडो कम होगा, और कलर अगर हल्का है तो एल्बिडो ज़्यादा होगा। कैसे? गर्मियों के दिनों में व्यक्ति सफ़ेद शर्ट पहनता है। अब सफ़ेद तो कलर हल्का ही है, तो जो सूर्य की ऊर्जा की किरणें हैं, इंसुलेशन है, वो हमारे शर्ट पर पड़ी। क्योंकि ये सफ़ेद है इसीलिए परावर्तन हो जाएगा ज़्यादा, क्योंकि एल्बिडो कैसा हो गया? ज़्यादा, तो अवशोषण हो जाएगा कम, तो कंपन होगा कम, तो शर्ट गर्म होगी कम, तो गर्मी कम लगेगी। समझ में आ रहा है? वहीं अगर गर्मियों के दिनों में अगर आप काली शर्ट पहन लो तो काली का मतलब गहरा रंग, तो जैसे ही काली शर्ट पहनोगे तो सूर्य की किरणें जो टकराएंगी तो एल्बिडो हो जाएगा कम, तो परावर्तन कम, तो अवशोषण ज़्यादा, तो कंपन ज़्यादा, तो तापमान ज़्यादा। इसीलिए गर्मी के दिनों में काले कपड़े नहीं पहनने चाहिए। अब कोई अगर आपसे पूछता है कि एक बात बताओ, ये बड़े-बड़े ग्लेशियर्स हैं, एवरेस्ट जैसी चोटी है, ये पिघल क्यों रही है? तो बोलोगे कि जो लोग जाते हैं पर्वतारोही वो विभिन्न प्रकार की पन्नियों को छोड़ देते हैं, चिप्स के पैकेट छोड़ देते हैं। अब पहले पूरी चोटी सफ़ेद थी, अब कहीं-कहीं वहाँ पे चितकबरे रंग दिखाई दे रहे हैं पन्नियों के। तो जो एल्बिडो है, जहाँ-जहाँ रंग होगा वहाँ एल्बिडो कम हो जाएगा, तो अवशोषण कम, परावर्तन कम हो जाएगा, अवशोषण ज़्यादा हो जाएगा, उस क्षेत्र में कंपन बढ़ जाएगा, तापमान बढ़ जाएगा, तो उधर की बर्फ़ पिघल जाएगी। हाँ या ना? इसीलिए एवरेस्ट पर जाकर कूड़ा कचरा फैलने से रोका जा रहा है। जो भी कॉन्सेप्ट है उसको एल्बिडो सब जोड़ के देख सकते हो। तो ये मैं मान सकता हूँ कि एल्बिडो क्या है आपको समझ में आ गया, सूर्य तप क्या होता है आपको समझ में आ गया। अब एक बात और समझना, आप पहले इसके स्क्रीनशॉट ले लो।
अब इसमें आप ऐसे समझिए कि ये जो सन से आया है शॉर्ट वेव रेडिएशन यानी इंसोलेशन आ रहा था, बिना किसी प्रभाव के वापस हो गया तो एल्बिडो कहलाया। मान लो सौ यूनिट आना था, समझना आप ध्यान से, सब मानसून संबंधित है, सब कॉन्सेप्ट मानसून का है ये। मान लो सौ यूनिट आना था, अब सौ यूनिट क्या हुआ कि पृथ्वी की सतह पर आया तो कुछ भाग गया होगा स्थल खंड पर और कुछ भाग गया होगा जलमंडल पर, यही हुआ होगा। तो सौ में से अगर मैं बोलूं कि पैंतीस यूनिट है वो परावर्तित हो गया, तो टोटल कितने सिक्सटी फाइव यूनिट पृथ्वी पर आया होगा। अब ध्यान सुनना, सौ सन ने हमको दिया, पैंतीस जैसे का तैसा वापस चला गया अंतरिक्ष में। अब पैंसठ का हमको हिसाब देना है, तो आया आएगा दिन में और वापस होगा रात में। जितनी ऊर्जा आती है दोपहर को वह रात को वापस भी जाती है। तो आया प्लस गया क्या ऊष्मा, तो कहलाएगा ऊष्मा बजट, जो हम लोग विश्व भूगोल में पढ़ेंगे। अब मुद्दे की बात समझो, सूर्य से आती है शॉर्ट वेव रेडिएशन के रूप में और जाती है लॉन्ग वेव रेडिएशन के रूप में। लॉन्ग वेव रेडिएशन को बोलते हैं पार्थिव विकिरण, अर्थात पृथ्वी से अंतरिक्ष की ओर जाने वाली। शॉर्ट वेव रेडिएशन का मतलब होता है लघु विकिरण, अर्थात सूर्य से पृथ्वी की ओर आने वाली। जो पार्थिव विकिरण है उसकी भेदन क्षमता बहुत कम होती है, यानी उसको कोई भी रोक सकता है। अब जब ये पार्थिव विकिरण वापस से अंतरिक्ष की ओर जा रही होती है तो ये जो हमारा वायुमंडल है, इस वायुमंडल में कई सारी गैसें हैं, उसमें सबसे खतरनाक गैस है शक्ति कपूर टाइप की सी ओ टू। अब सी ओ टू क्या करती है कि इस जाने वाली लॉन्ग वेव रेडिएशन का मार्ग रोक लेती है और इसको अंतरिक्ष में जाने से रोकना शुरू करती है। तो चूंकि ये लॉन्ग वेव रेडिएशन है क्या वास्तव में ऊर्जा, और रोक किसने लिया है सी ओ टू ने। तो ऊर्जा कहाँ इकट्ठी हो गई सी ओ टू के पास। ऊर्जा क्या करेगी कंपन, किसमें सी ओ टू के कणों में, और इस कंपन से क्या बढ़ेगा तापमान। इसी बढ़ते हुए तापमान को जो सी ओ टू का बढ़ रहा है ग्लोबल वार्मिंग कहलाता है। तो ग्लोबल वार्मिंग क्या है अब हमें समझ में आ रहा है कि वास्तव में वो लॉन्ग वेव रेडिएशन के कारण हो रहा है। तो जितना ज़्यादा सी ओ टू होगा उतना ज़्यादा लॉन्ग वेव रेडिएशन के जाने का मार्ग अवरुद्ध होगा। इसे ग्रीन हाउस गैस भी कहा जाता है सी ओ टू को। जलवाष्प को भी ग्रीन हाउस गैस कहते हैं, पर जलवाष्प अस्थायी होती है, क्योंकि जब गर्मी होगी पानी ऊपर जाएगा जलवाष्प के रूप में, तभी वो लॉन्ग वेव रेडिएशन को रोक सकती है। अब जलवाष्प क्या करती है, जैसे आपने देखा हो कभी जब बरसात होने को होती है तो गर्मी बढ़ जाती है। क्यों? क्योंकि जो एनर्जी वापस जा रही है अंतरिक्ष में, बादल उनको जाने नहीं देते।
बादल का मतलब जलवाष्प का गोला, तो वो एनर्जी जाके बादल में रुक जाती है और बादल के मॉलिक्यूल में कंपन कर देती है, जिससे बादल के आसपास वाले एरिया में गर्मी होती है और हमको उमस और गर्मी दोनों महसूस होने लगती हैं। तो ये हम मानसून से संबंधित एक अक्टूबर हिट पढ़ाऊंगा, तो यही कॉन्सेप्ट भी मैं यूज करूंगा कि कैसे लॉन्ग वेव रेडिएशन बादल को रोक रहे होते हैं, इस प्रकार का कॉन्सेप्ट आपको वहाँ पे यूज करूंगा। तो ये मैं मानता हूँ कि आपको ये बातें समझ में आ रही होंगी कि ग्लोबल वार्मिंग कैसे हो रही है। इसके अलावा ऊर्जा में समझना आप लोग, एक होती है संवेदनशील ऊष्मा, एक होती है विशिष्ट ऊष्मा, एक होती है गुप्त ऊष्मा। थोड़ा सा संक्षिप्त में समझाऊंगा। ऐसी ऊष्मा जो किसी पदार्थ में तापमान के लिए जिम्मेदार हो उसे कहेंगे हम संवेदनशील ऊष्मा। ऐसी ऊष्मा जो पदार्थ की अवस्था के लिए जिम्मेदार हो उसे कहेंगे गुप्त ऊष्मा। और ऐसी ऊष्मा जो किसी पदार्थ की इकाई में एक डिग्री सेल्सियस अतिरिक्त तापमान की आवश्यकता को महसूस कराए उसे कहेंगे विशिष्ट ऊष्मा। यानी जब ये शॉर्ट वेव रेडिएशन स्थल मंडल पर गिरा और जलमंडल दोनों पर गिरा तो स्थल मंडल के जो मॉलिक्यूल हैं वो स्थिर हैं, वो कहीं जा नहीं सकते, जबकि जलमंडल के मॉलिक्यूल स्थिर नहीं है, वो कहीं भी आ जा सकते हैं। परिणाम स्वरूप जितना इकाई क्षेत्र जलमंडल का गर्म होगा उतना इकाई क्षेत्र स्थल मंडल का गर्म करना है, तो दोनों में फ़र्क पड़ेगा। स्थल मंडल का उतना इकाई क्षेत्र पर्याप्त रूप से गर्म हो जाएगा, जबकि जलमंडल का उतना ही इकाई क्षेत्र गर्म करने के लिए हमें अतिरिक्त ऊष्मा की आवश्यकता होगी। इसी अतिरिक्त ऊष्मा को हम विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। तो पानी देर में गर्म होता है क्यों? विशिष्ट ऊष्मा के कारण। बात खत्म। जल का जलवाष्प बनना गुप्त ऊष्मा, जल का गर्म होना संवेदनशील ऊष्मा। इससे ज़्यादा तुम अभी सीखने के मूड में ना रहो तो ठीक रहेगा। हमें सिर्फ शब्दों का यूज करना है कि वर्षा कैसे होती है। जब संवेदनशील ऊष्मा से जल गर्म हो जाता है तो अंत वह गुप्त ऊष्मा का रूप धारण कर लेता है, परिणाम स्वरूप जल जलवाष्प का रूप धारण कर लेगा। तो ये जब भाषाएं लिखोगे तो लगेगा कि हाँ आपने समझ कर लिखा हुआ है ज्योग्राफी को। तो मैं ये मानता हूँ कि हमने तापमान, ऊष्मा ये इत्यादि के बारे में थोड़ा बहुत समझ लिया है। अब हम समझते हैं क्या प्रवणता और थल समीर के बारे में। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब समझना आप ज़रा, ये मैंने डायग्राम बनाया है, इधर वाला हिस्सा दिन को प्रदर्शित कर रहा है, इधर वाला रात को। ये स्थल है, ये जल है। दिन वाले में ये वाला स्थल है और ये वाला जल है। अब क्या होगा, दिन के समय शॉर्ट वेव रेडिएशन आ रहा है और रात के समय लॉन्ग वेव रेडिएशन जा रहा है। तो जब ये शॉर्ट वेव रेडिएशन आएगा तो ये शॉर्ट वेव रेडिएशन स्थल मंडल पर भी आके गिरेगा और जलमंडल पर भी गिरेगा। पर जल देर में गर्म होगा क्यों? तो जवाब आया सर विशिष्ट ऊष्मा।
क्या जवाब आया? विशिष्ट ऊष्मा। कौन जल्दी गर्म हो जाएगा? स्थल मंडल। तो दिन के समय यदि आपका घर तालाब के किनारे है तो तालाब का पानी देर में गर्म होगा, आपकी ज़मीन जल्दी गर्म हो जाएगी, कारण विशिष्ट ऊष्मा। अब जब ये स्थल मंडल गर्म हो गया पूरी तरह से, तो इस स्थल मंडल के गर्म होने का प्रभाव ये हुआ कि यहाँ पर जो हवाएं चल रही थीं, ये हवाएं भी गर्म हो गईं इससे टकरा के, किससे? स्थल मंडल से। और ये हवाएं जब गर्म हुई तो हवाएं गर्म होने के कारण ऊपर की ओर उठ गईं और स्थल मंडल पर बन गया लो प्रेशर। क्या बन गया स्थल मंडल पर? Low pressure. जबकि जलमंडल पर जो संलग्न है जल का क्षेत्र, यह थल की अपेक्षा ठंडा है, तो यहाँ की हवाएं टकराने के बाद ठंडी हो गई, तो वो नीचे बैठ गई, तो यहाँ बन गया हाई प्रेशर। अब जो हवा है, पवन है, वो हाई प्रेशर से चलती है लो प्रेशर की ओर। ये हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर पवन का चलना ही दाब प्रवणता कहलाता है। आपको ये बात यहाँ पर क्लियर करनी पड़ेगी कि दाब प्रेशर ग्रेडियंट क्या है। कुछ नहीं है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर पवनों का चलना। तो दिन के समय हमेशा हवा कहाँ चलेगी? तो बोलोगे सर जल से थल की ओर। इसीलिए जिनके घर तालाब के किनारे हैं उनके घर में ठंडी हवा आती है, क्योंकि वो जल से थल की ओर हवाएं चल रही हैं। तो ऐसी हवाएं जो जल से थल की ओर चलें उन्हें हम लोग जल समीर कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं हम लोग? जल समीर। तो बताओ भैया जल समीर कब चलेगी? तो बोलोगे सर गर्मियों के में, या तो बोलोगे गर्मियों के दिनों में, या बोलोगे दिन के समय में। मतलब जल समीर चलने के लिए स्थल खंड का गर्म होना जरूरी है। वहीं उल्टा देखो, अब रात हो गई, लॉन्ग वेव रेडिएशन से एनर्जी रिलीज होने लगी, तो पहले गर्म कौन हुआ था? स्थल मंडल। तो ठंडा भी पहले कौन होगा? स्थल मंडल। तो जो ठंडा होगा वहाँ कैसा प्रेशर हो जाएगा? तो बोलोगे सर वहाँ तो हाई प्रेशर हो जाएगा। और जो देर में ठंडा हुआ था, गर्म हुआ था, वो देर में ठंडा भी होगा। तो ये हो गया अगर ठंडा तो इसके हिसाब से ये होगा गर्म, तो यहाँ जल पे कैसा प्रेशर हो जाएगा? High pressure. अब हवाएं चलेंगी हाई से लो की ओर, यानी स्थल से जल की ओर, तो इसे बोलेंगे थल समीर। तो थल समीर कब चलती हैं? ठंडक के समय या रात के समय। जल समीर कब चलती हैं? दिन के समय या गर्मियों के समय। अब मछुआरों को क्या फ़ायदा होगा इसमें? तो आप मछुआरों के फ़ायदों को इस प्रकार से समझ सकते हैं, ज़रा ध्यान से सुनना आप। मछुआरे क्या करते हैं कि जैसे मान लो ये जल वाला कॉन्सेप्ट है, अब मछुआरे लोग सुबह चार बजे जगते हैं, तो सुबह चार बजे का मतलब ये स्थल खंड है यहाँ पर, तो ये ठंडा होगा, तो यहाँ पे कैसा प्रेशर है स्थल खंड पर? तो बोलोगे सर हाई प्रेशर होगा सुबह। और यहाँ पे कैसा होगा? तो बोलोगे पानी पे सर लो प्रेशर होगा। तो हवाएं कहाँ चलेंगी? तो बोलोगे सर चलेंगी हाई से लो की ओर। तो मछुआरा क्या करेगा, ऐसे किनारे पर नाव रख लेगा, तो हवाएं इसको ढकेल कर कहाँ ले जाएंगी? बीच समुद्र में। ये कब की बात है? सुबह चार बजे की। अब ये बीच समुद्र में नाव पहुंच गई, तो ये मछुआरा नाव पकड़ेगा। अब अब क्या हुआ, सूरज निकल आया। सूरज निकलेगा तो यहाँ पर जो पानी है वो देर में गर्म होगा और ज़मीन जल्दी गर्म हो जाएगी। तो ज़मीन पर कैसा प्रेशर हो जाएगा बारह बजे तक? लो प्रेशर। तो अब हवाएँ कहाँ से चलना शुरू हो जाएंगी? जल से थल की ओर। तो जो उसका नाव था वो कहाँ आ जाएगा वापस से? थल पर। इस प्रकार से मछुआरों को भी जल समीर और थल <coughs> फायदा हो रहा है। अब भारत का मानसून क्या है? कुछ नहीं है रे, यही जल समीर और थल समीर है, जैसे तापीय सिद्धांत में पढ़ोगे। जब पृथ्वी में गर्म यानी भारत में गर्मी होगी तो भारत की ज़मीन में कैसा प्रेशर होगा? लो प्रेशर। और इन सागरों में कैसा प्रेशर होगा? हाई प्रेशर। तो हवा चलेगी हाई से लो की ओर, दक्षिण पश्चिम मानसून। सर्दियों में यहाँ पे कैसा प्रेशर होगा ज़मीन पे? हाई प्रेशर। पानी पे कैसा प्रेशर होगा? लो प्रेशर। तो उत्तर पूरब मानसून। कुछ नहीं है, बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट होंगे। पहले अभी अब आधार कंप्लीट कर लो, मानसून तो आपको वैसे समझ में आ जाएगा। तो वास्तव में भारत का मानसून क्या है? जल समीर और थल समीर का उदाहरण है। तो ये मानता हूँ दाब प्रवणता भी आपको समझ में आ गया होगा, जल समीर और थल समीर भी आपको समझ में आ गया होगा। स्क्रीनशॉट ले लो। अब समझना आर्द्रता क्या होती है, ये मेन पॉइंट रहेगा जलवायु में, मानसून वाला जो पॉइंट है। आर्द्रता कुछ नहीं है, जैसे मान के चलना ये वायु के मॉलिक्यूल्स हैं, तो हर चार मॉलिक्यूल्स के बीच में एक गैप होता है, इसे मैं बोलता हूँ अंतरा आणविक अंतरिक्षीय कक्ष। तो इन्हीं गैप के अंदर जब ये वायु किसी जलराशि के ऊपर से गुजरती है तो इन्हीं गैप में आके उस जलराशि की जल की बूंद आके बैठ जाती है। तो वायु के अंतरा आणविक अंतरिक्षीय गैप में उपस्थित जलवाष्प को वायु की आर्द्रता कहा जाता है। आर्द्रता <clears throat> का सीधा सा मतलब है जलवाष्प जो वायु में उपस्थित है। तीन प्रकार की होती है निरपेक्ष आर्द्रता। डेफिनेशन होगी ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब, मतलब एक घन सेंटीमीटर में कितनी आर्द्रता है। इसका प्रयोग <coughs> किसी भी प्रकार से हम लोग यूज नहीं कर पाएंगे, बस ये डेफिनेशन बताने के लिए आपके काम में आएगा। विशिष्ट आर्द्रता ध्यान रखना। विशिष्ट आर्द्रता का सीधा सा मतलब ये है, मेरी अब तबीयत खराब हो रही है तो मैं क्लास छोटा करूँगा, कि वर्षा कितनी मात्रा में होगी और एक किलोग्राम में एक किलोग्राम में कितने ग्राम जलवाष्प है। यानी अगर इस कमरे से मैं ऐसे एक किलो हवा ले लूँ तो उस हवा में कितने ग्राम जलवाष्प है, यही उसकी विशिष्ट आर्द्रता कहलाएगी। विशिष्ट आर्द्रता एग्जाम में क्या लिख के आओगे? विशिष्ट आर्द्रता कम होने का मतलब वर्षा की मात्रा कम होना, विशिष्ट आर्द्रता बढ़ने का मतलब वर्षा की मात्रा बढ़ना। अब विशिष्ट आर्द्रता को कैसे समझ सकते हो? आप ऐसे समझ सकते हो कि ये एक पानी की बोतल है मान लो। अब मैंने क्या किया, इस पानी की बोतल में यहाँ छेद कर दिया। अब ये पानी की बोतल इस प्रकार से जा रही है, तो पानी की बोतल जाती जाएगी तो पानी फैलता भी तो जाएगा। तो ये पानी कम होने का मतलब विशिष्ट आर्द्रता कम हो रही है। अब इस बोतल को बादल मानो, इस पानी को जलवाष्प। तो बादल जितनी दूरी तय करेगा बरसात पानी पानी बरसाते हुए, समझ लेना उसके पानी की मात्रा कम हो रही है। वो पानी है क्या? जलवाष्प। तो जलवाष्प कम हो जाना, विशिष्ट आर्द्रता कम हो जाना। तो पानी कितनी मात्रा में बरसेगा ये कौन बताएगा? विशिष्ट आर्द्रता। पानी कब बरसेगा ये कौन बताएगा? सापेक्षिक आर्द्रता। सापेक्षिक आर्द्रता यदि 100% हो गई तो समझ लेना पानी बरसने के आसार हैं। अब कभी-कभी होता है कि सापेक्षिक आर्द्रता 100% हो जाती है और पानी की बूंदें एक दो गिरती हैं, तो सापेक्षिक आर्द्रता तो बहुत है पर विशिष्ट आर्द्रता थी नहीं। कभी-कभी ये भी होता है कि विशिष्ट आर्द्रता बहुत है, मतलब बादल एकदम काला घनघोर घूम रहा है पर पानी नहीं बरस रहा है क्योंकि सापेक्षिक आर्द्रता नहीं हो पाई है। तो पानी अच्छा कब बरसेगा? जब विशिष्ट आर्द्रता और सापेक्षिक आर्द्रता का अच्छा संयोग बैठता है। अब सापेक्षिक आर्द्रता का फॉर्मूला होता है वायु में जलवाष्प की मात्रा और वायु के द्वारा जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता गुणा 100। ये इसका फॉर्मूला होता है, जिसको मैं एक डायग्राम के द्वारा आपको समझाने का प्रयास करूंगा। मोटा-मोटा जो मैंने बात बोली, दो ही बात आपको ध्यान रखनी है अभी कि वर्षा कब होगी ये कौन बताएगा? सापेक्षिक आर्द्रता, और वर्षा कितनी मात्रा में होगी ये बताएगा विशिष्ट आर्द्रता। स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग। देखो सापेक्षिक आर्द्रता को समझना, सापेक्षिक आर्द्रता यानी रिलेटिव ह्यूमिडिटी समानुपाती होती है मात्रा के, यानी कि जलवाष्प में, वायु में यदि जलवाष्प की मात्रा बढ़ा दी जाए तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी बढ़ जाएगी। सापेक्षिक आर्द्रता व्युत्क्रमानुपाती होती है क्षमता के, यदि जलवाष्प के वायु की जलवाष्प सोखने की क्षमता बढ़ा दी जाए तो <clears throat> रिलेटिव ह्यूमिडिटी कम हो जाएगी। क्षमता समानुपाती होती है तापमान के, यानी कि यदि गर्मी और बढ़ा दो तो वायु के द्वारा जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता और बढ़ जाएगी, और अगर तापमान कम कर दो क्षमता कम हो जाएगी। और रिलेटिव ह्यूमिडिटी इनवर्स रिलेशन रखती है तापमान के, यानी तापमान अगर ज़्यादा है तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी हमेशा कम होगी। अब देखो ध्यान से, पानी कब तक नहीं बरसेगा? जब तक रिलेटिव ह्यूमिडिटी सौ ना हो जाए। मान लो टेम्परेचर है 40 डिग्री सेल्सियस और वायु में उपस्थित जलवाष्प की मात्रा है 25 ग्राम और उसको चाहिए है 100 ग्राम, तो संतुष्ट कितनी होगी? केवल 25%। अब हमारे पास दूसरा ऐसा विकल्प तो है नहीं कि हेलीकॉप्टर से जाएं और बादल में जाके पानी भर दें, क्योंकि मात्रा तो हमारी कांस्टेंट है। तो अब दूसरा क्या काम कर सकते हैं? क्षमता को कम कर सकते हैं। तो क्षमता किसके समानुपाती होती है? तापमान के। तो तापमान अगर कम करते हैं तो क्षमता भी कम हो जाएगी। हमारे पास अभी भी कितना माल है? 25 ग्राम, पर अब उसकी क्षमता कितनी है? केवल उसको चाहिए 50 ग्राम, और है कितना हमारे पास? 25, तो संतुष्ट कितना हो गया वो? 50%। अब उसकी क्षमता और कम कर दो, तापमान और कम कर दो, तो तापमान और कम कर, कर दिया हम, हमने और कम कर दिया 10 डिग्री सेल्सियस, कितनी हमारे पास मात्रा है तो बोलोगे 25 ग्राम। क्षमता कितनी रह गई अब उसकी 25 ग्राम। तो 25 ग्राम 25 ग्राम कितना संतुष्ट हुआ? 100 प्रतिशत। तो इस प्रकार से जैसे जैसे जलवाष्प भरी वायु ऊपर की ओर जाती है सतह से अंतरिक्ष की ओर, तो ठंडक बढ़ती जाती है। ठंडक बढ़ने का मतलब तापमान कमी होती जाती है। तापमान कम होने का मतलब है कि उसकी क्षमता कम होती जाएगी और सापेक्षिक आर्द्रता पूरी होने से वर्षा होने के चांस हो जाते हैं। अब इसको हम एक लास्ट फाइनल डायग्राम है तापीय परिवर्तन से पूरा स्पष्ट कर देना है आपको। अब देखिए तापीय परिवर्तन लिखा है, इसका मतलब जो आर्द्रता युक्त वायु है उसमें किस प्रकार से ठंडक होगी, क्योंकि ठंडक नहीं होगी तब तक सापेक्षिक आर्द्रता संतुष्ट नहीं हो सकती। तो दो प्रकार से होता है, एक डायाबैटिक तापीय परिवर्तन और एक एडियाबैटिक तापीय परिवर्तन। ध्यान से सुनना, ये मैं बहुत ब्रीफ में पढ़ा रहा हूँ, ये सब विश्व भूगोल के टॉपिक हैं, क्योंकि मानसून पढ़ना इसलिए थोड़ा थोड़ा इनके बारे में मालूम होना चाहिए, इसलिए मैं ये सब चीज़ों को कवर कर रहा हूँ। जब भी आपको डायाबैटिक लिखने का है कैसे लिखोगे? डायाबैटिक तापीय परिवर्तन ऐसा तापीय परिवर्तन है जिसमें ऊर्जा का अवशोषण होता हो या ऊर्जा का निष्कासन होता हो। डायाबैटिक तापीय परिवर्तन से क्या होगा? कोहरे का निर्माण होगा, ध्यान रखना। जबकि एडियाबैटिक तापीय परिवर्तन ऐसा होता है जिसमें संकुचन और प्रसरण होने से ताप में परिवर्तन होता हो। इससे हमेशा क्या होती है? वर्षा होती है। एक उदाहरण से समझो कि मान लो ये ज़मीन है एक, इस ज़मीन में गर्मी है, तापमान बहुत ज़्यादा है, दिन का समय है, कोई एक वायु यहाँ से आई, अब ये वायु ज़मीन से टकराई तो ज़मीन की ऊर्जा इस वायु के अंदर प्रवेश कर गई, तो इसका मतलब वायु ने ऊर्जा का अवशोषण कर लिया। तो अवशोषण कर लिया तो कैसा पर, परिवर्तन हुआ है? तो बोलोगे सर डायाबैटिक है। अब तुम मुझे एक बात बताओ, ज़मीन का टेम्परेचर कैसा था? बोलोगे सर ज़्यादा था। ज़्यादा होने से वायु के अंदर ज़मीन की ऊर्जा गई? बोले हाँ गई। तो वायु गर्म होगी? बोले होगी। और गर्म होने से फैलेगी कि पस, सिकड़ेगी? बोलो सर फैलेगी। फैलने का मतलब है आयतन भी बढ़ रहा है। तो डायाबैटिक में ये होता है कि तापमान बढ़ता है तो आयतन भी बढ़ता है। एक बात बताओ, नीचे की वायु कहाँ पहुँच जाएगी? ऊपर। तो नीचे वायु की क्या हो जाएगी? कमी। तो कैसा प्रेशर हो जाएगा? लो प्रेशर। तो इसका मतलब प्रेशर कम हो जाता है। अब कहीं अगर कोई पूछ दे कि बताओ डायाबैटिक के बारे में सही है, बोले क्या? बोले टेम्परेचर समानुपाती होता है प्रेशर के। बोले चांस ही नहीं है, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ेगा तो प्रेशर कम हो जाएगा। तो डायाबैटिक में विशेष रूप से ध्यान रखना इस चीज़ के लिए। एक और बात आप ध्यान रखना कि जब भी डायाबैटिक का कॉन्सेप्ट तोड़ना हो तो सिर्फ तापमान बढ़ाना, समझ में आ रहा है? तापमान बढ़ा दो बाकी सब हो जाएगा। अब एक बात बताओ, सर्दियों के दिनों में क्या होगा? तो बोलोगे सर सर्दियों के दिनों में क्या होता है कि ज़मीन ठंडी होती है, हवा आके टकराई तो हवा भी ठंडी हो गई, तो हवा ठंडी हो गई तो ठंडी होने से हवा भारी हो गई, और भारी होने से हवा नीचे बैठी तो प्रेशर कैसा हो गया? ज़्यादा। तापमान कैसा है? कम। सिकुड़ेगी तो वॉल्यूम भी कैसा हो गया? कम।
सर्दी के दिनों में हवा बैठेगी तो हवा के अंदर जलवाष्प भी बैठेगी, जलवाष्प बैठेगी तो जलवाष्प की बूंदें जल बनेंगी और जल की बूंदें हवा में लटकती हुई तैरती दिखाई देंगी, उसे हम कोहरा कहते हैं। इसीलिए हम बोलते हैं डायबिटिक से हमेशा किसका निर्माण होता है? ज़मीन पर बादल बनते हैं, कोहरे का निर्माण। तो कल को अगर कोई बोले वह सर्दियों में कोहरा बनता है किस कारण, तो बोलोगे डायबिटिक तापीय परिवर्तन से। एडियाबैटिक में उल्टा काम है। एडियाबैटिक में क्या होता है कि इसमें तापमान का रोल नहीं होगा, इसमें कुछ इस प्रकार की कंडीशन होंगी कि एक आर्द्रता युक्त वायु इस प्रकार से जा रही थी, पर्वतीय ढाल मिली तो ये वायु ऊपर की ओर उठने लगी, ऊपर की ओर उठने से इसके बुलबुले में प्रसार हुआ, यानी कि तापमान का रोल नहीं है, तापमान का रोल नहीं है यहाँ तो प्रसरण हो रहा है कि इसका बुलबुले का। तो बुलबुले का प्रसरण हुआ तो इसके जो मॉलिक्यूल्स थे वो दूर दूर जाने लगे। जब दूर दूर जाने लगेंगे तो इनके अंदर जो एनर्जी है वो आस पर आपस में ट्रांसफ़र नहीं हो पाएगी। अब आपस में अगर ऑन एनर्जी ट्रांसफ़र नहीं होगी तो तापमान में कमी होने लगेगी। इसीलिए एडियाबैटिक तापीय परिवर्तन से यदि कोई वायु ऊपर की ओर जाए तो बोलते हैं आरोहण। क्या बोलते हैं? आरोहण। तो ऊपर जाने वाली हवा को वायु कहते हैं और क्षैतिज चलने वाली हवा को पवन कहते हैं। तो पर्वतीय वर्षा कराओगे कैसे? जब कोई आर्द्र वायु आरोहित होती है पर्वतीय ढाल के सहारे तो एडियाबैटिक तापीय परिवर्तन से वो ठंडी होने लगती है, हाँ या ना? और अगर ठंडी होगी तो टेम्परेचर कम होगा, और टेम्परेचर का सापेक्षिक आर्द्रता से व्युत्क्रमानुपाती संबंध होता है। तो सापेक्षिक आर्द्रता 100% होने से, जब सापेक्षिक आर्द्रता 100% होती है उसे कहते हैं संघनन। संघनन का मतलब यह है कि अब वायु संतृप्त हो चुकी है, अब जो जलवाष्प है वो जल की बूंदों का रूप धारण कर चुका है। अब चूंकि जो जल की बूंदें हैं वो इतनी छोटी होती हैं कि एक चम्मच में 10 लाख बूंदें भर ली जाएं, तो गुरुत्वाकर्षण उसको नीचे नहीं खींच पाता। तो संघनन होने के बाद भी वर्षा हो जाए ये ज़रूरी नहीं है। वर्षा कब होगी? जब बादल संघनित हो जाते हैं, यानी जलवाष्प जल की बूंदों में परिवर्तित हो जाता है, तो एक धूल के कण में छोटी-छोटी कई सारी बूंदें एक बड़ी बूंद का निर्माण करती हैं और ये बड़ी बूंद गुरुत्वाकर्षण के कारण नीचे की ओर आती है, जिसे हम वर्षा कहते हैं। तो वर्षा कब होगी? जब सापेक्षिक आर्द्रता 100% हो जाए, फिर वो संघनित हो जाए, फिर उसे आर्द्रता ग्राही मिल जाए। तो अगर पूछा जाए कि वर्षा का सबसे प्रमुख कारण क्या है, तो बोलोगे आर्द्रता ग्राही। बिना आर्द्रता ग्राही के वर्षा नहीं हो सकती है। अब ध्यान सुनना, जब ये वायु ऊपर की ओर आरोहण हो रहा है तो पहले पानी कम बरसेगा, फिर ज़्यादा पानी बरसेगा। क्योंकि पानी ख़त्म होता जा रहा है ना, विशिष्ट आर्द्रता में कमी आती जा रही है, ऊपर जाके पानी और कम होगा। तो पहले पानी कम, फिर ज़्यादा, फिर कम, इसे ही वर्षा का प्रतिलोमन कहते हैं।
तो रेन इन्वर्सन क्या है, वर्षा का प्रतिलोमन किसे कहते हैं? कुछ नहीं, नीचे पानी ज़्यादा फिर कम, फिर ज़्यादा फिर कम, वर्षा का प्रतिलोमन कहाँ होगा? पर्वतीय प्रदेशों में दिखाई देता है। अब ये वाला जो बादल है, जब ये इस ढाल पर पहुंचता है तो पानी इसमें है ही नहीं है, क्योंकि विशिष्ट आर्द्रता खत्म हो गई, तो इस ढाल पे पानी बहुत कम बरसता है या बरसता ही नहीं है। तो इस ढाल को बोलते हैं पवन विमुखी ढाल, और वर्षा न होने के कारण बोलते हैं वृष्टि छाया प्रदेश। तो पश्चिमी घाट जो हम लोग पढ़ेंगे, तो पश्चिमी घाट में ये पश्चिम वाला हिस्सा वर्षा होती है और पूर्वी हिस्सा में वर्षा नहीं होती है। क्यों? इसका कारण यहीं पर छिपा हुआ है। तो ये मैं मानता हूँ आज की क्लास में हम लोगों ने थोड़ा बहुत ही समझा है और बहुत शॉर्ट में समझा है, आपके काम की चीज़ें हैं जो मैंने बात की है। कल की क्लास एक और बेस की क्लास होगी। कोई भी क्वेश्चन हो आप कमेंट में कीजिए, मैं आपको रिप्लाई करूँगा। आप ध्यान रखना, बहुत ब्रीफ में मैंने समझाई हैं बातें, ठीक है। ख्याल रखना अपना, कल मिलते हैं। जय हिंद, जय।